अस्सलाम आप आए हैं class ten urducourse B की क्लास में। किताब का नाम है जान पहचान। आज हम इस क्लास में सबक नंबर तेरह पढ़ेंगे, जो कि है Mirza ghalib से मुतालिक। सेकंड टर्म में जैसा कि आप सभी को पता है कि नोट के ऊपर भी आएगा, शायर और मुसन्निफ़ के ऊपर लिखने के लिए आएगा। तो चलिए जल्दी से हम इसमें देखते हैं कि क्या चीज़ हमें ज़रूरी है और कितना लिखना चाहिए अगर नोट आ जाए लिखने के लिए तो, क्योंकि देख लीजिए कितना बड़ा होता है ये। तो ज़रूरी नहीं आप ये सारा कुछ लिखे इसके अंदर, जो ज़रूरी है वो मैं आपको बताती चलूँगी। तो पूरी क्लास अटेंड कीजिए और अगर क्लास अच्छी लगे, काम की लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो Mirza Ghalib, Mirza Ghalib का पूरा नाम है मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां Ghalib. ये चीज़ याद रखने की है कि इनका पूरा नाम क्या था। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां इनका नाम है और Ghalib जो है वो इनकी, उनका तखल्लुस है, कलमी नाम है। तो मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां Ghalib की विलादत आगरे में हुई सत्रह सौ सत्तानवे में। ठीक है, ये आगरा में पैदा हुए सत्रह सौ सत्तानवे में। यहाँ तक ये, ये जो लाइन है वो बहुत ही अहम है। ठीक है, इसको नोट करते जाइएगा, यहाँ तक ये लाइन बहुत अहम है, ये ज़्यादा अहम नहीं है। अभी वो बच्चे ही थे कि वालिद का इंतकाल हो गया। उनके चचा नसरुल्लाह बेग ने उनकी परवरिश की। शादी के बाद Ghalib दिल्ली आ गए। यहाँ के इल्मी और अदबी माहौल में उनके शेरी ज़ौक़ की तरबियत हुई। बहुत जल्द उन्होंने अपनी अलग पहचान बना ली और आला अदबी मकाम हासिल कर लिया। Ghalib नज़्म और नस्र दोनों पर यकसा कुदरत रखते थे। दोनों में उनका अंदाज़ बहुत मुनफरिद और दिलकश है। तो अब, अब बताते हैं आपको कि यहाँ से, यहाँ के इल्मी यानी Ghalib जब दिल्ली आ गए, दिल्ली के इल्मी और अदबी माहौल में उनके शेरी ज़ौक़ की तरबियत हुई। ये लाइन अहम है। और उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बना ली और एक मकाम हासिल कर लिया गज़ल की दुनिया में। Ghalib को नज़्म और नस्र दोनों पर कुदरत हासिल थी, यानी वो दोनों पे ही बहुत अच्छे मतलब अपना कलाम पेश करते थे। दोनों में उनका अंदाज़ एकदम अलग और दिलकश होता है, ये अहम है। ठीक है, ये जो है ये बहुत ही अहम है, ये आपको बहुत याद कर लेना चाहिए इसको। ख़याल की बुलंदी, इसमें बताया जाएगा कि क्या-क्या चीज़ें उनके अंदर, उनके कलाम में हुआ करती थी जो उनको दूसरों से अलग करती हैं। तो ख़याल की बुलंदी, मज़मून आफरीनी और शोख़ी उनके कलाम की नुमायाँ खुसूसियात। ये तीन चीज़ उनके कलाम को अलग बनाती है, ख़याल की बुलंदी, मज़मून आफरीनी और शोख़ी। उनकी शायरी में इंसान के वजूद और उसकी दुनिया के गहरे मसलों का बयान मिलता है। Ghalib जितने बड़े मुफक्किर थे उतने ही बड़े फ़नकार भी थे। ये चीज़ अहम है, ये चीज़, ये लाइन, Ghalib जितने बड़े मुफक्किर थे उतने ही बड़े फ़नकार भी थे। अगर आप ये अपनी नोट में लिख देंगे ना तो ये पढ़ने वाले को इसमें मज़ा आएगा और आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। अपने कलाम की वुसअत के साथ साथ Ghalib अपनी सन्नाई और अपनी तबाही के लिए भी हमेशा याद रखे जाएंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि Ghalib ने जो बुलंद मर्तबा शायरी में हासिल किया, वही मर्तबा उनकी नस्र को भी हासिल है। ये लाइन बहुत ही अहम है कि Ghalib ने जो बुलंद मर्तबा शायरी में हासिल की, वही मर्तबा उनको नस्र में भी मिला। दीवान Ghalib, ये इनकी गज़ल की किताब किताब की दीवान है। दीवान Ghalib में बमुश्किल दो हज़ार अशार हैं, लेकिन Ghalib हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया के बड़े शायरों में शुमार किए जाते हैं। ठीक है, वो हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में वो मशहूर है, मारूफ़ है। हर कोई, चाहे वो किसी भी ज़ुबान का जानने वाला हो, किसी भी मुल्क का हो, Ghalib को ज़रूर पसंद करता है। उनके एक दो शेर का वो ज़रूर कायल होता है। उनके ख़तूत के मजमूए उर्दू उर्दू मुअल्ला और उर्दू हिंदी के नाम से शाये हुए हैं। ये याद रखिएगा कि उनके ख़त के दो मजमूए हैं, एक है उर्दू मुअल्ला और एक है उर्दू हिंदी, ये इस नाम से शाये हुए हैं, छपे हुए हैं। तो ये थी अहम बातें Ghalib के बारे में। Mirza ghalib एक अहम शायर रहे हैं उर्दू दुनिया में और हमेशा से ही ये अपनी शायरी के लिए मशहूर व मारूफ़ है और आज तक ऐसा कोई ना हो सका जो वो Mirza ghalib से अच्छी शायरी बयान कर दे। इनकी शायरी एक अलग मर्तबे की हुआ करती थी और रहेगी। तो चलिए इसी के साथ अपनी इस क्लास को हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं और अगले क्लास में हम जानेंगे, हम पढ़ेंगे इनकी गज़ल जो कि ये है, कोई उम्मीद पर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती। ये गज़ल हम पढ़ेंगे और जानेंगे कि इसमें क्या ज़रूरी है, क्या चीज़ें हमें पढ़ना है, कैसे पढ़ना है कि हमारे अच्छे मार्क्स आए। और इनके सवालों को भी लेंगे, जो इस सबक में सवाल दे रखे हैं उन सवालों को भी हम समझेंगे। तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और हाँ, आप बेफिक्र रहिए, मैं आप पूरा सिलेबस करवा दूँगी आपके एग्ज़ाम से पहले, इसलिए टेंशन ना ले, आप सिलेबस आपका पूरा हो जाएगा। जो इसमें ग्रामर है, जो इसमें चैप्टर्स है, सारे पूरे हो जाएंगे, सारे कवर हो जाएंगे। बस आप video देखते रहिए और अपनी पढ़ाई भी करते रहिए। अल्लाह हाफिज़।